आ गए सभी लोग, तो फिर शुरू करते हैं। Cryptocurrency series के चैप्टर ग्यारह में हम बात करने वाले हैं litecoin के बारे में। litecoin एक cryptocurrency है जिसे गूगल के एक पूर्व इंजीनियर चार्ली ली ने सन दो हज़ार ग्यारह में इसे स्थापित किया था। यह नौवीं सबसे बड़ी cryptocurrency है। शुरू में यह बिटकॉइन का एक कॉम्पिटिटर हुआ करता था, लेकिन अब इसकी लोकप्रियता कम हो गई है। जिन्होंने litecoin बनाया था उन्होंने ये घोषणा की थी कि यह बिटकॉइन का लाइट वर्जन है। अप्रैल दो हज़ार इक्कीस में एक litecoin की कीमत तीन सौ दस डॉलर के करीब थी। दूसरी cryptocurrency की तरह यह भी डिसेंट्रलाइज cryptocurrency है जिसे किसी सरकार द्वारा जारी नहीं किया जाता है और हर ढाई मिनट में litecoin नेटवर्क पर एक नया ब्लॉक बनता है। ब्लॉक को पहले माइनिंग सॉफ्टवेयर के द्वारा सत्यापित किया जाता है और उसके बाद जो इसमें माइनिंग करते हैं फिर उन्हें दिखाई देता है जो इसे देखना चाहते हैं। जैसे ही माइनिंग सॉफ्टवेयर माइनर को वेरीफाई कर देता है तो वह चैन के नए ब्लॉक में प्रवेश कर जाता है। अन्य cryptocurrency की माइनिंग नॉर्मल कंप्यूटर पर संभव नहीं होती है, लेकिन litecoin को नॉर्मल कंप्यूटर पर माइंड कर सकते हैं। litecoin और बिटकॉइन दोनों अपने अपने अलग एल्गोरिथम पर काम करते हैं। Bitcoin S H A dash two five six algorithm और litecoin एक नए एल्गोरिथम का उपयोग करता है जिसे स्क्रिप्ट कहते हैं। बिटकॉइन को ट्रांजैक्शन कंफर्म करने के लिए नौ मिनट लगते हैं, वही litecoin इसे ढाई मिनट में पूरा कर देता है। litecoin नेटवर्क ज़्यादा ट्रांजैक्शन को संभाल सकता है। litecoin मार्केट में बिटकॉइन से काफ़ी छोटा है और आप इसका भी उपयोग चीज़ों को ख़रीदने और खातों के बीच ट्रांसफ़र करने के लिए कर सकते हो। Thanks lot watching this video. इस वीडियो पर एम करते हैं सौ लाइक का, और जो भी इस चैनल पर नए हैं वो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और अगर मेरे द्वारा लिखे हुए मोटिवेशनल और रिलेशनशिप कोट्स पढ़ना चाहते हो तो इंस्टाग्राम पर जाके फॉलो कर लें, वहाँ पर मैं डेली पोस्ट करता हूँ, लिंक इन the description.